नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं जगमोहन सचदेवा आपको औरिकिलर थेरपी की ओनलाइन ट्रेनिंग में सिखाऊंगा किस तरहां से करते हैं सर्वाइकल का इलाज दोस्तों आप सबको पहले सिखाया था बताया था कि यह जो एंटी हेलिक्स का एरिया होता है इस पर आपकी पूरी के पूरी स्पाइन आती है और इसमें भी दोस्तों यह जो एंटी ट्रेगर्स का एरिया है यह जहां एंड होता है यहां ब्रेंस्टेम आती है और ब्रेंस्ट के बाद का यह जो एरिया है यह सर्वाइकल एरिया है तो आपने क्या करना है हलका सा जिम्मी से यहां पे दो तिन बार स्टिमुलेट करेंगे स्टिमुलेट करने के बाद यह जो ओरिकुलर थेरपी के सीड होते हैं इन्हें जिम्मी के माध्यम से यहाँ पर दो सीड लगा देंगे इसके जस्ट बगल में एक सीड यहाँ पर और लगा देंगे तो यह दोस्तों हो गया Servical का हिलाच इसमें बहुत सारे patient आपको आएंगे जिनको Servical की वजह से चककर की समस्य आओगी सरवाइकल की वजह से चककर आने की समस्य आओगी तो देखें यह जो Servical का zone हमने cover किया है इससे थोड़ा सा नीचे आजाएंगे यह जो anti-triggers है इस area पर और यहाँ पर हलका सा stimulate करेंगे यहाँ पर हलका सा stimulate करने के बाद एक seed यहाँ पर और लगा देंगे यह ध्यान रखेगा यह तीसरा seed सिर्फ उसको लगाने की जरुरत है जिसको चक्कर आते हैं यह जो मैंने point लगाया यह जिनको चक्कर आते हैं उनको ल जुनी आती है सुन पनाता है जिन लोगों को हाथों में जुन्जुनी आती है सुन पनाता है करन्ट सी feeling होती है उनको यहाँ पर इयर लोप पर आने वाला नियूरोस्थेनिया का point जो nerve को ठीक करता है nerve degeneration को रोकता है वो point भी लेंगे तो दोस्तों उसके लिए आपको एक seed यहाँ जो नियूरोस्थेनिया का area है इस पर भी लगाना है देखे दोस्तों अब हमने इसको तीन लेवल पर treatment को बाटा सबसे पहले जिनको गर्दन में दर easiness point पे treatment दिया और cervical में nerve बगारा दबने की वज़े से जिनको हाथों में सुनपन या जुनजुनी सी feeling होती थी tingling sensation आता है तो उनके लिए यह नियूरोस्थेनिया का point एड़ कर दिया तो दोस्तों यह बड़ा simple रूप में मैं आपको treatment सिखा रहा हूँ इसको आप अपने आ इतनी जानकारी के साथ